हरो दोस्तो मैं हो DK आप सभी के स्वागत है में दोस्तो आज के वीडियो में हम आपको बताएंगे कि आप अपने खाते या बैंक एकाउल का नया ATM कार्थ बनवाना चाहते हैं या ATM कार्ड को बंग करवाना चाहते हैं तो उसके लिए आपके लेशन लेटर कैसे लिखा जाता ह हैं यही हम आज के वीडियो में बताएंगे तो दोस्तो आवेधन पत लिखने के लिए आपको करना क्या होगा जैसे कि आपको नोट्स में लिखना है या कंप्यूटर या लैप्टाप या मुवाइल में लिखके सेप करना चाहते हैं तो सबसे पहले जो टेस्ट में लिखा है आपको तो अगरे टेस्ट में आप लिखेंगे क्या यहां पर लिखेंगे साखा प्रबंधक या बैंक मैनेजर जो भी लिखा जाता है तो आप यहां पर लिखेंगे स्रीमान यहां पर इस तरह से लिखेंगे स्रीमान और यहां पर आपको लिखेंगे साखा और उसके बा लिखेंगे तो अगले टेस्ट में आपको लिखना क्या है मैं आपको यह भी बताता हूं तो यहां पर जैसे कि आपका जो भी बैंक है इलहाबाद बैंक भारती स्टेट बैंक सेंटरल बैंक पंजाब बैंक जिस जो भी बैंक है आप लिख लेंगे तो हम यहां पर बैंक का न पहले आप इसे छोटा कर लेंगे छोटा करके आप यहां पर लेंगे इस तरह से आपका हो जाएगा दोस्तों इसके बाद आपको करना क्या है अगला टेस्ट में देशे की लिखना है अगर आपको नया ATM कार्ड चाहिए या उसको बंद कराना है तो जो भी समझते हैं सबसे प आपको लिखना है बनवाने यहां पर लिखेंगे बनवाने और यहां पर आपको लिखना है तो और यहां पर लिखेंगे आवेदन पत्र यहां पर इस तरह से आप टेस्ट को लिख लेंगे आवेदन पत्र इसके बाद इस टेस्ट को आप नीचे रख लेंगे यहां पर इस तो आप यहां पर लिख लेंगे मानने बार इस तरह से लिखेंगे यहां से आपको एक कोमा देना है नीचे और आपको करना क्या है इस टेस्ट को आपको यहां पर साइड में रखना है बगल में दोस्तों इसके बाद जो अगला टेस्ट आपको लिखना है तो अगला टेस्ट हम क्या लिखेंगे यहां पर मैं आपको बताता हूं लिखके तो अगले टेस्ट में जैसे कि यहां पर इस तरफ का जैसे लिखे जाता है सभी नहीं सबसे पहले आप लिखेंगे सभी नहीं और घरापर अब लिखेंगे निवेदन Am a Highstore मैं इसके बार आपको अपना नाम लिख लेना है जैसे कि जो भी नाम है बैंक में तो यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ इस तरह का जो भी नाम है यहाँ पर अपना नाम लिखेंगे इसके बार आपको अगला टर्स्ट में लिखना है आपके यहां पर लिखेंगे बैंक और उसके बाद आपको का एक खाता धारी हूं यहां पर लिखेंगे एक और यहां पर लिखेंगे खाता और यहां पर लिखेंगे धारी हूं इस तरह से लिखेंगे और इसको करना क्या है आपको यहां पर नीचे रख लेना है इसे हम यहां पर नीचे रख लेंगे इस तरह से आपका हो जाएगा दोस्तों इसके बाद अगला टेस्ट आपको क्या लिखना है तो अगला टेस्ट में आपको लिखना है जैसे कि मैं आपको बताता हूं तो इसमें आपको लिखना है जिसमें मेरी यहां पर लिखेंगे जिसमें और यहां पर मेरी खाता संख्या यहां पर मेरा खाता संख्या जो भी है आप यहां पर लिख लेंगे तो यहां पर आपको इस तरह से लिखना है खाता संख्या और यहां पर आपको जो भी खाता संख्या है आप लिख लेंगे आप दोस्तों देख पारूंगे इस तरह से आपको अपने यह है कि आप यहां पर अगला टेस्ट लिख लेंगे कारण यह है कि मुझे यहां पर और यहां पर आप लिखेंगे पैसो की लेन देन यहां पर इस तरह का टेस्ट लिखेंगे पैसो की लेन और यहां पर लिखेंगे देन इसके बाद आप लिखेंगे 500 की लेन देन में यहाँ पर परिसानी हो रही है यहाँ पर आपको लिख लेना है परिसानी हो रही है इसके बाद आप इस test को नीचे लिखके रख लेंगे तो यहाँ पर आपका A भी हो जाएगा दोस्तों देख पारेंगे यहाँ पर इस तरह से इसके बाद हम अगला test लिखेंगे जो इसके आगे जो test में लिखा जाता है क्या तो दोस्तों उसके आगे का टेस्ट आपको क्या लिखना है तो यहाँ पर लिखेंगे इसलिए उसके आगे का टेस्ट लिखेंगे इसलिए मैं इस समस्या का यहाँ पर लिखेंगे इस समस्या का इस समस्या के समधान है तू यहाँ पर इस तरह का टेस्ट लिखेना है समधान हे तू अपने खाते का ATM कार चाहता हूं यहाँ पर लिखे लेंगे ATM उसके बार आपको लिखे लेना है कार चाहता हूं और इस टेस्ट को आपको नीचे रखना है यहाँ से छोटा करके आप नीचे रखेंगे इस तरह से आपका एप भी हो जाएगा दोस्तों इसके बाद आपको अगला टेस्ट के लिए हम यहाँ से अगला टेस्ट में लिखा क्या जाता है अतह आपसे यहाँ पर लिखेंगे अतह उसके बार आप लिखेंगे आपसे निवेदन है यहाँ पर आपसे निवेदन है कि आप हमारे खाते का ATM कार्ड प्रदान करें यहाँ पर लिखेंगे ATM प्रदान करें यहाँ पर इस तरह से लिखेंगे ATM कार्ड प्रदान करने की किरपा करें आपको लिखना है करने की और यहाँ पर लिखेंगे किरपा करें यहाँ इस तरह से लिख के आप इस टेस्ट को नीचे रखेंगे यहाँ पर हम इस टेस्ट को नीचे रख लेंगे इस तरह से आपका हो जाएगा दोस्तों इसके बाद आपको अगला टेस्ट में आपको दिखना क्या है जैसे कि आप यहां पर टेस्ट में लिखेंगे जिसके लिए कि और यहां से आप इस टेस्ट को नीचे रखेंगे इहां पर आपको इस टेस्ट को नीचे रख लेना है दोस्तों देख पारोंगे इस तरह से आपका यह हो जाएगा दोस्तों आपको नीचे टेस्ट में लिख लेना है धन्यवाद धन्यवाद के नीचे जैसे कि आपको लिखना है यहाँ पर नीचे धन्यवाद लिख लेंगे और उसके नीचे आपको लिखना है जैस नम्मर तो आपका जो भी एकाउंट नम्मर है आप यहां पर लिख लेंगे एकाउंट आप लिखेंगे नम्मर जो भी आपका एकाउंट नम्मर है आप यहां पर लिख लेंगे एकाउंट नम्मर अपना उसके बार दोस्तों करना कहा है आपको अपना नीचे मुवाइल नम्म लिखना है तो आपका जो भी मुवाइल नंबर खाते से लिंक है आप अपना यहाँ पर मुवाइल नंबर लिख लेंगे दोस्तों तो यहाँ पर इस तरह से आप अपना मुवाइल नंबर लिख के रख लेंगे आपका यह भी हो जाएगा तो दोस्तों उसके नीचे आप टेस को जोईन कर लिजिएगा उसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रेप्शन में मिल जाएगा आप वहाँ पर कमेंट करके बता सकते हैं अपनी समस्या या आप यहाँ पर कमेंट करके भी बता सकते हैं कि आपको क्या परसानी हो रही है क्या समस्या हो रही है तो दोस्तों उमिद करत आपको ये वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब जरू कर लिजिएगा तो मिलते हैं एक लिए वीडियो में धन्यवाद